एक तरह से गिर्वी रखना चाहते हैं, ये घटना घटी, पूरा सदन इसकी गंभीरता को देख रहा है, शुरक्षा के नजर से देख रहा है, अस्पीकर ने कहा, वहाँ सभापती ने कहा, जाँ छोने के बाद ही तो कोई निर्ने होगा, क्योंकि इनके पास कोई भी शय तो नहीं है, इसलिए मोदी जी को गाली देना है, इसलिए लोग हंगामा कर रहे हैं, लेकिन समय आने दीजिए, एक एक सवाल का जवाब, माननिय गिरह मंत्री, अमीद साहजी देंगे, करारा जवाब ठोक करके देंगे, बेकार की बात क्यों हैं, बिना जाँच का कोई जवाब देता है, कहीं देखा है, जाँच हो रही है, परत दर परत, जब खुलेगा, जब जवाब सुनेंगे, तब पता चलेगा, महा जूट जदियू के लोग बोल रहे हैं, कि बनारस में मुझे जगह नहीं मिला, इनको लोग नहीं जुट रह है, आभीर नहीं जुटेगा, इसी भाइसे ये रैली को अस्थागित किया, अब मैं चुनावती देता हूं कि रैली करें, और मोदी जी के खिलाफ चुनाव लड़ें, जैसे केजरिवाल अपनी लोग प्रता का पड़ इच्छा ले लिया, वैसे ही नितिसो बाउ जाके है कि बिहार के लोग मुरक है, यही बोलवाते हैं और अपने कहते हैं मुझे कोई मतलब नहीं है, यह बोलवा करके ऊपर कांग्रेस के लोगों को कहना चाहते हैं मुझे मानो, यही है और कुछ नहीं है, यह राजनती करन है नहीं तो और क्या है, स्पीकर उतनी गंभिरता स कहा सभापती इतनी गंभीरता से कहा यह टी टी एमसी हो कांग्रेस हो अप बिपक्ष के लोगों ने जिस ढंग से हंगामा किया सदन में कोई काम नहीं होने देते हैं क्या यह लोग जांच करेंगे कि जांच एजंसी जांच करेंगी यह गंभीरता को सुरक्षा की गंभीरता क को ये हलका करना चाहते हैं ये इसी ढंक से किसान अंदोलन में इन लोगों ने किया था अब बाद में पता चला ये टूल कीट विदेश से तैयार हुआ था ये टूल कीट विदेश से तैयार हुआ था एक एक चीज का जबाब दिया जाएगा और तब इनको पता चलेगा अभ भी बिना जाच का कुछ नहीं कहूंगा लेकिन परत दर परत खुलेगा तो लोगों का चेहड़ा बे नकाब होगा वाह ये तो तैय है मोदी यूग पुरूस है वो अवतारित पुरूस है उनके समय ही ये सारा चीज होगा भारत का शनातन भी होगा दुनिया में भारत एक नम एक नमर एकोनोमी से पांच नमर एक नमर एकोनोमी में जाएगा दुनिया में भी स्ट गुरू भी बनेगा अभारत के संस्कृतिक बैभव भी सम्रित काल में होगा